एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण सवाल यहाँ पर रहेगा। यहाँ पर कहा जा रहा है कि 60 विधायकों की ताकत यहाँ पर shivraj singh chauhan के पास है।
जी।
shivraj singh chauhan यहाँ पर नाराज भी हैं, तो क्या वो अपने इन 60 विधायकों का समर्थन वापस ले सकते हैं, या अगर पार्टी ने ज़्यादा हद करी यहाँ पर लोकसभा चुनाव तक भी उनको अगर वर्चस्व में नहीं लाया गया या फिर उनको वापसी उनकी नहीं कराई गई राजनीति में, भले ही अभी एक विधायक हैं लेकिन वो मुख्यमंत्री चार बार रहने के बाद विधायक बनना शायद ना पसंद करें, तो क्या अगर लोकसभा में उनको बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिली तो क्या ये साठ विधायक शिवराज के साथ मिलकर क्या यहाँ पर बीजेपी का पत्ता गिरा सकते हैं?
जी। जी।
हम देखेंगे कि एक बड़ा उलटफेर दो हज़ार बीस के बाद चौबीस में देखने को मिलेगा।
देखिए, बिल्कुल 2020 में आपने जिक्र किया और जाहिर बात है 2020 की अगर बात करें तो उस समय भी कुछ ऐसा ही हुआ था जब shivraj singh chauhan को जिस तरह से मुख्यमंत्री पद नहीं दिया गया, लगातार उनको इग्नोर किया गया, उसके बाद उन्होंने एक ऐसा कदम उठाया जिसकी किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी, क्योंकि कांग्रेस छोड़ना और बीजेपी में शामिल होना शायद किसी गले नहीं उतरा कि सिंधिया जैसे नेता जो कांग्रेस पार्टी के सबसे मजबूत और सबसे ज़्यादा आक्रामक नेताओं में से रहे हैं, पीएम मोदी को लेकर उन्होंने कई बार हमले किए हैं, बीजेपी पर उन्होंने करारे हमले किए हैं, लेकिन वो शख्स बीजेपी में कैसे जा सकता है। देखिए, यही कहते हैं राजनीति में संभावनाएं हमेशा बनी रहती हैं, वो कभी ख़त्म नहीं होती। अब अगर बिहार में भी आप देखें तो वहाँ पर नीतीश और बीजेपी को लेकर जिस तरह से अब गठजोड़ बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है, क्योंकि यही गृह मंत्री अमित शाह थे जो कह रहे थे कि भाई नीतीश के लिए बीजेपी के सारे दरवाजे बंद हो गए, लेकिन आज वही देखिए पहल करते हुए नजर आ रहे हैं। तो राजनीति हमेशा से कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि मौके की नज़ाकत को देखती है, उसी हिसाब से फैसले करती है। उसी तरह से अगर हम इस पूरे मामले को देखें तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही नजर आ रहा है कि अगर shivraj singh chauhan, जो आपने आंकड़ों का जिक्र किया कि साठ पैंसठ के आसपास अगर उनके पास विधायक हैं, तो क्या कोई वो बड़ा कदम उठा सकते हैं? देखिए, अभी तो खैर कहना बहुत जल्दबाजी होगा दौलत, लेकिन हाँ ये ज़रूर कहा जा सकता है कि अट्ठारह बीस साल जो आदमी सीएम रहा हो तो उस, उसकी जो पैठ है, उसकी जो ताकत है वो बहुत ज़्यादा होगी बीजेपी के अंदर मध्य प्रदेश में। तो ऐसे में कोई भी बड़ा उलटफेर करना उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, जाहिर बात है वो कर सकते हैं। लेकिन अभी जो, जो मौका है और जिस तरह का माहौल बना हुआ, मुझे लगता है कि अभी वो शायद ऐसा कोई कदम नहीं उठाएंगे, क्योंकि अभी दो हज़ार चौबीस उनके सामने है और पार्टी से बगावत मेरे ख्याल से फिलहाल अभी करते हुए नजर नहीं आएंगे, भले ही उनको थोड़ा और टाइम जो है चीज़ों को देखना क्यों ना पड़े, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि shivraj singh chauhan के लिए बीजेपी आला कमान ने कोई बहुत बड़ा पद सोचा हुआ, कोई बहुत बड़ी भूमिका सोची हुई है। अब वो भूमिका क्या है, क्योंकि एक समय ऐसा भी था, मुझे याद है दौलत की, उस समय shivraj singh chauhan को पीएम की रेस का सबसे मजबूत खिलाड़ी माना जा रहा था, लेकिन पीएम मोदी के आने के बाद उनका नाम कभी दोबारा चर्चाओं में नहीं आया। तो ऐसे में क्या उनके अंदर जो कुलबुलाहट थी पीएम जो के, के पद पर जाने की, एक बार फिर से वो उभरती हुई नजर आएगी, क्या फिर से बीजेपी उनको एक और सपना दिखाती हुई नजर आएगी? और अगर इस बार उनका सपना टूटा तो मुझे लगता है कि मध्य प्रदेश सरकार भी टूटने में कोई बहुत वक्त नहीं लगेगा, क्योंकि shivraj singh chauhan का जैसा आपने जिक्र किया कि तकरीबन साठ सत्तर विधायक उनके जो है कह सकते हैं कहने के अनुसार जो है उनकी तरफ आ सकते हैं, पाले में आ सकते हैं। और ये आंकड़ा अगर उनके साथ है तो आप ये मानकर चलिए कि जो मध्य प्रदेश सरकार है उसको गिरने में फिर टाइम नहीं लगेगा। तो ऐसे में कई तरह के सवाल हैं, कई तरह की बातें हैं कि क्या वाकई shivraj singh chouhan अपनी सरकार के खिलाफ जाकर इस तरह का कोई बड़ा फैसला करते हुए नजर आएंगे, या फिर संयम से वो काम लेंगे और सोचेंगे कि मेरे बेटे का भविष्य राजनीति आगे बढ़ना चाहिए इसलिए मैं कुछ नहीं करूंगा। लेकिन मुझे लगता नहीं है कि उनके जो बयान निकल के सामने आ रहे हैं, जिस तरह की बातें वो कहते हुए नजर आ रहे हैं कि अपन रिजेक्टेड माल नहीं है, वो ये बता रहा है कि वाकई वो कोई ना कोई बड़ी प्लानिंग कर रहे हैं कि अगर बीजेपी ने उनको जो है इस तरह से हाशिए पर रखा, इस तरह से जो उनको दरकिनार किया, तो वो मेरे ख्याल से कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं जो बीजेपी के लिए बहुत घातक, बहुत परेशानी वाला और बहुत ज़्यादा नुकसानदायक साबित हो सकता है।